जय हिंद दोस्तों, आज मैं आप लोगों के सामने DiGESTIVE SYSTEM पार्ट थ्री लेके आया हूँ, ठीक है। तो हम, मैं इससे पहले आप लोग को ये बता चुका था कि DiGESTIVE SYSTEM वन में कि लार हमारा कैसे कैसे काम करता है मुंह में, ठीक है, और कौन कौन सा एंजाइम निकालता है। और फिर पार्ट टू में हम ये बता चुके थे कि हमारा दांत कैसे काम करती है ये भोजन को पचाने में या काटने में, है ना। तो फिर इसके बाद हम देखते हैं ये मुंह का हमारा काम हो गया था। अब हम नीचे जैसे ये नली हमारा उतरा है, नीचे देखते हैं हमारा आगे कैसे पाचन होता है, ठीक है। तो आइए देखते हैं। तो हमारा नीचे ये जो नली आती है यहाँ पर, इसको हम क्या बोलते हैं, ग्रास नली, ठीक है। ये भोजन को लाने का काम करती है, ठीक है। तो ये यहाँ पर ये क्या है हमारा आमाशय। आमाशय में हमारा तीन पार्ट पाया जाता है, ठीक है। एक कार्डिक, दूसरा फंडिक, तीसरा पाइलोरिक, ठीक है। तो जैसे ही ये फर्स्ट पार्ट में आता है तो इसमें क्या पाया जाता है हमारा एच सी एल, ठीक है। एच सी एल जो हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, यानी भोजन आते ही उसको क्या बना देता है, अम्लीय, ठीक है। और अम्लीय इसलिए बनाता है ताकि वो जल्दी उसको पचा सके, ठीक है। और अम्लीय बना देता है, और अम्लीय बनाने के बाद फिर उसके बाद वो कहाँ भेजता है, दूसरा में, फंडिक में, ठीक है। फंडिक में भेजेगा और फंडिक में यहाँ पर हमारा भोजन कितना घंटा रहता है, चार घंटा यहीं पर रुक के रख रहता है, ठीक है। और इसमें ये रुजी भी पाया जाता है, रुजी जो रुआ के समान यानी कांटे के समान एक वो रहती है, परत बाई परत, ठीक है। और उसके बाद चार घंटा रुकने के बाद भोजन को यहाँ पर तोड़ फोड़ करने के बाद ये नीचे भेजता है, जिसमें कि ये वहाँ पर पाइलोरिक में, ठीक है। पाइलोरिक में ये जो दिख रहा है बूंद बूंद, यानी ये हमारे एक ग्लैंड रहता है, ठीक है। इससे हमारा दो प्रकार के एंजाइम निकलते हैं, ठीक है। और जिसको हम गैस्ट्रिक ग्लैंड बोलते हैं, और गैस्ट्रिक ग्लैंड से निकलने वाले जूस को हम गैस्ट्रिक जूस के नाम से जानते हैं। उसमें दो प्रकार के एंजाइम पाया जाता है। पहला होता है पेप्सिन, जो प्रोटीन को पचाने का काम करता है, और दूसरा होता है रेनिन, जो दूध को दही में बदलता है, ठीक है। और तो जैसे ही हमारा क्या होता है कि यहाँ पर भोजन आता है, ठीक है, और ये क्या होता है कि ये आमाशय में आता है, ठीक है। तो आमाशय को ही हम क्या बोलते हैं, पेट, ठीक है। पेट वास्तविक में हमारा कौन है, आमाशय, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे ही आएगा उसको क्या करता है, अम्लीय बनाता है। लेकिन यहाँ पर क्या होता है कि इसके एच सी एल जो रहता है इतना खतरनाक रहता है, जो कि यदि इधर परत नहीं बना होता तो वो क्या होता है, इफेक्टेड कर देता है। लेकिन क्या होता है कि इधर पूरा परत बनाया जाता है, ठीक है, परत रहता है जिसको हम म्यूकस बोलते हैं, ठीक है। जो क्या करता है, क्षार को निकालते रहता है। क्षार को निकालने से क्या होता है कि एच सी एल जो रहता है अम्लीय, उसका प्रभाव उसको उसके परत पर नहीं कर पाता है, ठीक है। और तो एच सी एल होता है, ठीक है। और हमारा देखे होंगे कि उल्टी आती है, ठीक है, उल्टी हो गया है ना। उल्टी कैसे आती है, तो उल्टी हम देखते हैं कैसे होता है। तो जब हम कहीं पर जाते हैं, जैसे ये क्या बोलते हैं शादी विवाह वगैरह में या कहीं पार्टी में, तो वहाँ पर क्या होता है कि बहुत ज़्यादा हम खाना वगैरह खा लेते हैं, या जो जो हमको मिलता है वो सब हम खा लेते हैं ना टेस्टी के लिए। तो हम जैसे ही अंदर तो खाते हैं, ये जीभ में तो स्वाद की वजह से हम खा लेते हैं उसको, लेकिन अंदर क्या होता है कि हमारा पेट पूरा गड़बड़ा जाता है, ठीक है। तो वो जैसे ही अंदर आएगा, यहाँ पर क्या होता है कि हमारा बहुत ज़्यादा अपाच्य चीज़ों को भी हम खा लेते हैं एक ही साथ, जिससे ये कंफ्यूज हो जाता है, जिस, है ना, और जिसका कनेक्शन हमारा क्या है, पूरा बॉडी कंट्रोल कौन करता है, माइंड, ठीक है। तो यहाँ से ये क्या होता है, अपाच्य हो जाता है, जिसकी वजह से नहीं पचा पाता है, तो माइंड को संकेत देता है, ठीक है, कि मैं अब नहीं पचा पाऊँगा, है ना। तो फिर माइंड बोलेगा क्या, अच्छा नहीं पचा पाओगे तो क्या करोगे, बाहर निकाल दो, ठीक है। तो इधर से क्या करेगा, ये जोर लगाएगा और हमारा बाहर आ जाएगा, ठीक है। तो बाहर आने से पहले वो क्या करता है, संकेत भी हमको देता है, है ना। ये क्या बोलते हैं, जैसे थूक वगैरह हो गया या लार आने लगता है जो ये कड़वा टाइप, है ना, वो संकेत देता है कि वॉशरूम वगैरह ढूंढ ले। पहला रीज़न तो ये हो गया। दूसरा रीज़न हमको उल्टी इसलिए आती है, जैसे हमारा तबीयत वगैरह ख़राब हो जाता है, है ना, माइंड कंट्रोल नहीं रहता है, तो उसके वजह से हम खाना उसी में खा लेते हैं। तो क्या होता है कि हमारा माइंड उसको कंट्रोल ही नहीं कर पाता है, तो क्या होता है कि पचाने का शक्ति उसको ब्लड वगैरह भेज ही नहीं पाता, जिसकी वजह से वो पचा नहीं पाता है। तो फिर उसमें क्या होता है कि फिर से वो उसी चीज़ को दोहरा देता है, यानी उल्टी कर देता है, ठीक है, बाहर निकाल देता है। तो उल्टी तो समझ गए होंगे, ठीक है। लेकिन उल्टी जब होती है तो हमारा क्या होता है, ये गला वगैरह या अंदर ये जीभ वगैरह छिला जाता है ना, छिल जाता है। तो छिलता इसलिए है क्योंकि ये बहुत कड़वा रहता है, और कड़वा रहेगा इधर छिल इसलिए नहीं पाता क्योंकि यहाँ पर क्षारीय निकल रहा, निकलते रहता है म्यूकस में, लेकिन इधर हमारा वो परत नहीं पाई जा, पाई जाती है, जिसकी वजह से क्या होता है, इसको छिल देता है, ठीक है, छिल जाता है, है ना। ये भी हो गया एक रीजन, ठीक है। और दूसरी बात कि कभी हमारा क्या होता है, सीना वगैरह में जलन आता है तो बोलते हैं कि जल रहा है, है ना, या कुछ चीज़ खाने की वजह से। तो वो क्या होता है कि जैसे ही ये यहाँ का नली, जैसे भोजन हमारे नीचे आती है तो ये क्या होता है कि नली यहाँ पर बंद हो जाती है, ठीक है। तो उससे उसका भाप वगैरह नहीं जा पाता है, गैस, ठीक है। तो कभी-कभी क्या होता है कि ज़्यादा हम तेलिए वगैरह खा लेने की वजह से हमारा या मसाल मसालेदार, तो ये क्या होता है, इसको अच्छे से बंद ही नहीं कर पाता परत को, ठीक है, नली को। तो इसका गैस क्या होता है, ऊपर निकलने लगता है इसी साइड से, तो गैस निकलने लगता है, जिसकी वजह से हम बोलते हैं कि हमारा ये इधर जलन देने लगता है पूरा, है ना, ठीक है, जलन देने लगता है और गैस भी अजीब टाइप निकलता है, ठीक है।
ये हो गया एच सी एल का क्रमांक। फिर इसके बाद हम क्या देखते हैं, यहाँ पर यहाँ पर हमारा भोजन चार घंटा रुकता है, ठीक है। और जैसे ही देखेंगे कि पर्व वगैरह में कभी-कभी क्या होता है, भूखे रहते हैं, ये त्यौहार वगैरह करने में ज़्यादातर ये जेंट्स या लेडीज़ कोई भी है, है ना। तो जैसे उसका वो भूखा रहा तो भूखा रहने की वजह से क्या होता है कि यहाँ पर भोजन वो पूरा ख़त्म हो जाता है, जिसकी वजह से जो रूजी रहता है वो उठ जाता है, मतलब खड़ा हो जाता है, नुकीला हो जाता है, ठीक है। और वो जब भी बैठेगा उठेगा तो उसका क्या होता है, चुभना चालू हो जाता है, चुभने की वजह से उसको दर्द होगा और इसीलिए बोलते हैं कि हमारा पेट वगैरह चुभ रहा है, ठीक है। तो ये हो गया। और आगे हमारा क्या होता है, गैस्ट्रिक ग्लैंड, जो तुम्हारा गैस, ये हम लोग का क्या होता है, इसमें से दो प्रकार के एंजाइम निकलते हैं, ठीक है, जो प्रोटीन को पचाने का काम करती है और दूसरा दूध को दही में। तो तो वह गैस्ट्रिक ग्लैंड कहाँ से निकलता है, यहीं से हमारा जो जूस निकलता है वो गैस्ट्रिक जूस होता है, ठीक है। और जो कि ये बूढ़े लोग में या मतलब अधिक एज वाले में ये क्या हो जाता है कि निकालना कम हो जाता है, ठीक है, जिसके वजह से उन लोग को ज़्यादा प्रॉब्लम होता है, ज़्यादा कुछ तेलिए वगैरह खा लेते हैं तो उसकी वजह से उनको गैस हो जाता है, गैस्ट्रिक हो जाता है, ठीक है। पाचन यहाँ पर गैस्ट्रिक निकाल ही नहीं पाता है पूरी तरह से, जिससे उनका पाचन ठीक से नहीं हो पाता है। और दूसरी रीज़न ये भी होता है कि ये इसमें जो ये क्या बोलते हैं एंजाइम निकलता है वो रेनिन, जो दूध को दही में बदलता है। तो देखे होंगे बच्चे लोग को जो दूध पीते हैं और उन लोग को जब उल्टी होती होगी, उल्टी होती है तो वो दूध ये दही के समान होता है, ठीक है। तो ये हमारा क्या था कि DiGESTIVE SYSTEM के पार्ट थ्री, ठीक है। इसमें हम क्या जान लिए, आमाशय, ठीक है, आमाशय में कैसे कैसे हमारा पाचन होता है, ठीक है। और इसके बाद हम अगला आपको क्या बताएंगे, छोटी आंत, बड़ी आंत और लीवर कैसे काम करती है इसके बारे में, ठीक है। तो ये कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। Thank you.